Hello friends, स्वागत है आपका अपना YouTube channel study with Baiju में। देखिए आज की क्लास में ELECTRIC ARC WELDING की बात करेंगे, ठीक है। तो आज कुछ बेसिक चीज़ जो है सो ELECTRIC ARC WELDING के बारे में जानते हैं। तो आइए देखिए, जहाँ तक कि आपको नाम से ही स्पष्ट लग रहा होगा कि ELECTRIC ARC WELDING है, ठीक है। कहीं ना कहीं जो है सो हम लोग arc welding का यूज कर रहे हैं, arc welding हम लोग यूज कर रहे हैं, लेकिन इलेक्ट्रिक सप्लाई के द्वारा, ठीक है। तो इसमें से क्या होता है, हम लोग इलेक्ट्रिक सप्लाई देकर, इलेक्ट्रिक सप्लाई देकर आर्क को प्रोड्यूस करते हैं, और आर्क को जो प्रोड्यूस करते हैं उससे क्या होता है कि मेटल को हिट कर होता है, मेटल जो है सो हिट होता है। जब मेटल हिट होता है आर्क के कारण से, तो जो है सो फिर वहाँ पे एक इलेक्ट्रोड्स, एक इलेक्ट्रोड्स रहता है, जो इलेक्ट्रोड्स जो है सो डाला जाता है, ठीक है। तो देखिए आप इस डायग्राम के द्वारा आपको पूरा समझ में आ जाएगा। देखिए ये डायग्राम आपको दिख रहा होगा, देखिए ये इलेक्ट्रोड्स है, ठीक है, ये इलेक्ट्रोड्स है, और यहाँ पे जो है सो वर्क पीस है। देखिए यहाँ पे वर्क पीस है जिसे ज्वाइंट करना रहता है, ठीक है। और इस इलेक्ट्रोड्स में जो मेन बीच में जो रहता है उसको क-, उसे कहते हैं कोर, ठीक है। और जो साइड में जो है ऊपर चढ़ा रहता है कुछ कोटेड, ठीक है, उसे कहते हैं हम लोग शील्ड, ठीक है। और जो स्लैग रहता है यहाँ पे स्लैग पर जहाँ हम लोग काम करते हैं, ठीक है। और ये है इलेक्ट्रोड डेप्थ, मतलब कि जो welding होता है तो welding के कारण से जो इस इलेक्ट्रोड्स का मेटल जो है सो गल के नीचे बैठता है, कितना डेप्थ तक जो है सो बैठते जाता है, इसे हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रोड डेप्थ, ठीक है। Erector depth, sorry erector depth. ये है आपका erector parent metal. Parent metal हम लोग किसे कहते हैं वो समझिए। मान लीजिए, मान लीजिए इस मेटल में आपको एक ये मेटल को जोड़ना है, तो ये कहलाएगा आपका पेरेंट्स मेटल, ठीक है। तो यहाँ पे इरेक्टर पेरेंट मेटल है, मतलब कि पेरेंट मेटल पे जो है सो कितना डेप्थ का जो है सो बनेगा, welding होगा आर्क के कारण से, आर्क के कारण से, ठीक है। तो वो आपका इरेक्टर पेरेंट मेटल कहलाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप डायग्राम में देख रहे होंगे, ठीक है। तो अब काम कैसे करता है, कैसे welding होता है वो देखिए। जब हम लोग करंट सप्लाई देते हैं, ठीक है, जब हम लोग करंट सप्लाई देते हैं, कहाँ पे करंट सप्लाई देते हैं, एक हम लोग इलेक्ट्रोड्स में देते हैं और एक हम लोग इसमें देते हैं नीचे जहाँ पे मेटल्स रहता है ना वहाँ पे, ठीक है। तो जब हम लोग करंट सप्लाई इसमें देते हैं इलेक्ट्रोड्स में और इसमें नीचे वाला प्लेट में, तो क्या होगा, इलेक्ट्रोड्स को जब हम लोग टच करेंगे मेटल्स को, ठीक है, उस मेटल को जहाँ पे हम लोग को ज्वाइंट करना रहता है, तो क्या करेगा ये इस इसके बीच में और ये इलेक्ट्रोड्स के बीच में क्या करेगा, एक जो सो कंटिन्यूटी बनाएगा, ठीक है। और जब कंटिन्यूटी बनाएगा तो क्या होगा, करंट जो सो सप्लाई होगा, और जब करंट सप्लाई होगा तो इस इलेक्ट्रोड को, इस इलेक्ट्रोड को जहाँ पे हम लोग टच करेंगे वहाँ पे क्या होगा, आर्क फॉर्म करता है। आर्क फॉर्म करता है। आर्क क्यों फॉर्म करता है, क्योंकि ये जो इलेक्ट्रोड्स रहता है, ठीक है, ये इलेक्ट्रोड्स इस तरह से बनाया रहता है कि जैसे ही इसको टच करेंगे हम लोग इसमें तो ये जो है सो पिघलने लगेगा, ठीक है। तो आर्क फॉर्म करता है, तो आर्क फॉर्म करने के बाद जो है ये इलेक्ट्रोड्स पिघलता है और ये इलेक्ट्रोड्स उसी जगह पे हम लोग डालते हैं जहाँ पे हम लोग को ज्वाइंट करना रहता है, ठीक है। इस तरह से ये जो है सो ज्वाइंट होता है, ठीक है। आगे देखिए, देखिए इस चीज यही सब जो है सो इसमें डिस्क्राइब किया हुआ है, ठीक है। आगे देखिए ELECTRIC ARC WELDING जो रहता है वो कितने तरह से क्लासीफाई किया है। मेनली जो है सो एक होता है कार्बन welding और दूसरा होता है metal arc welding. तो आपको पढ़ना है metal arc welding, ठीक है। तो आइए देखिए metal arc welding को फिर दो तरह से क्लासीफाई किया है, एक बेयर metal arc welding और दूसरा है shielded metal arc welding. Shielded metal arc welding को फिर चार तरह से क्लासीफाई किया है, एक है कोटेड इलेक्ट्रोड arc welding, दूसरा है H two shielding arc welding, तीसरा है इनर शील्डिंग arc welding, चौथा है सबमर्ज arc welding, ठीक है। तो आइए आगे देखिए आर्क फॉर्म कैसे करता है, आर्क का फॉर्मेशन कैसे होता है, आप इस में जो है सो आप देखिए, फिर नेक्स्ट देखेंगे Properties of Arc. तो आर्क का फॉर्मेशन कैसे होता है वो आप समझिए।
देखिए इसमें आर्क जो है सो कैसे फॉर्म करता है वो चीज़ आपको समझना है, ठीक है। तो आपको एक हम सिंपल डायग्राम के द्वारा समझाते हैं। मान लीजिए ये मेटल्स है और ये मेटल्स है, ठीक है, ये मेटल्स है, दोनों मेटल्स को ज्वाइंट करना है। तो हम लोग क्या करते हैं, एक सप्लाई देते हैं इसमें और एक रहता है इलेक्ट्रोड्स, ठीक है। और इस इलेक्ट्रोड्स जो रहता है ये इलेक्ट्रोड्स इसमें सप्लाई आया रहता है। यहाँ पे मान लीजिए आपका जनरेटर है, ठीक है, और यहाँ पे रहता है ऐसे। तो ये इलेक्ट्रोड्स जो है सो टच करते हैं, ठीक है, इस पे टच करते हैं, यहाँ पे टच करते हैं और फिर जो है इसे बैक ले जाते हैं। बैक ले जाने के बीच में ये इलेक्ट्रोड्स, ये इलेक्ट्रोड्स और इस मेटल के बीच में तीन से तीन से छः एम एम का डिस्टेंस रहता है, तीन से छः एम एम का, ये दोनों के बीच में तीन से छः एम एम का डिस्टेंस रहता है। तो करंट जो है सो फ्लो कंटिन्यूस होते रहता है। कैसे फ्लो होता है कि ये जो एयर रहता है, ये मेटल्स और ये इलेक्ट्रोड्स के बीच में यहाँ पे जो है सो आयोनाइज्ड हो जाता है, और आयोनाइज्ड हो जाता है तो यहाँ पे जो है सो करंट जो है सो कंटिन्यूअस फ्लो होने लगता है एज ये आर्क के फॉर्म में, ठीक है, एज ये आर्क के फॉर्म में। और इस तरह से यहाँ पे जो है सो आर्क प्रोड्यूस करता है, तो ये मेटल्स जो है सो पिघलने लगता है, ये मेटल जो है सो इलेक्ट्रोड्स का जो मेटल रहता है वो पिघलने लगता है। और जब पिघलता है तो आप इस इलेक्ट्रोड्स को जहाँ पे आप ड्रॉप कीजिएगा वहीं पे जो है सो इसका मेटल्स जो है सो इलेक्ट्रोड्स का जाके जो है सो गिरेगा, ठीक है। तो इस तरह से एक बार ऊपर एक बार नीचे करते हैं, ठीक है। तो जहाँ पे आपको इस इलेक्ट्रोड्स का मटेरियल्स को, इस मान लीजिए ये इलेक्ट्रोड्स है, ये इलेक्ट्रोड्स है, इस इलेक्ट्रोड्स का मटेरियल्स को आपको जहाँ पे ड्रॉप करवाना है, जिस जगह पे आपको welding करना है वहाँ पे आप जो है सो इसे डालिएगा, पुश कीजिएगा इसे, तो ये आपका इलेक्ट्रोड्स जो है सो गल के गिरते रहेगा। जनरली सब लोग जो है सो इसको देखे होंगे welding करते हुए मशीन का, ठीक है, और वर्कशॉप वगैरह में सभी जगह पे रहता है ये Arc Formation का, ठीक है। तो इस तरह से ये Arc Formation करता है। और आगे देखिए properties of arc, properties of arc में क्या है, देखिए it reduce more voltage to strike on arc than to maintain it, मतलब वोल्टेज जो है सो घटता है जब इसमें हम लोग स्ट्राइक करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है in arc formation more heat is produce anode where electrodes electrons enter, ठीक है, इलेक्ट्रोड जो रहता है एनोड, देन कैथोड, कैथोड के कंपेरिजन में जो है सो एनोड में जो है सो ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करता है, ठीक है। So arc welding we can not work piece to be welded to positive terminal of DC supply, DC supply में लोग इसको यूज नहीं, इसलिए ये arc welding जो रहता है वो पॉजिटिव टर्मिनल नहीं रहता है। वर्क पीस, वर्क पीस जो रहता है ना वो जहाँ पे हम लोग welding करते हैं वो पॉजिटिव टर्मिनल नहीं रहता है, ठीक है। पॉजिटिव टर्मिनल हम लोग जनरली कहते हैं जो इलेक्ट्रोड्स रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है थर्ड है electric arc has negative resistance characteristic, ठीक है, कैरेक्टर जो होता है वो नेगेटिव, नेगेटिव रेसिस्टेंस कैरेक्टर होता है, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट है Effect of arc Blow, ठीक है, effect of arc length, sorry effect of arc length. तो आर्क जैसे कि मान लीजिए ये आर्क फॉर्म करता है, यहाँ पे इलेक्ट्रोड्स है, यहाँ पे आर्क फॉर्म कर रहा है, तो इसके लेंथ के ऊपर जो सो क्या इफेक्ट पड़ता है, कितना डिस्टेंस जो सो वर्क पीस से ऊपर रखना चाहिए, कितना डिस्टेंस जो है सो नीचे रखना चाहिए, ये सारा चीज़ जो है सो आपको जानना है Effect of Arc Length में, ठीक है। तो देखिए देखिए इसमें क्या होता है कि आर्क का जो लेंथ होता है, ठीक है, आर्क जो फॉर्म करता है उसका लेंथ के ऊपर डिपेंड करता है आर्क का रेसिस्टेंस। आर्क का रेसिस्टेंस ज़्यादा होगा कि कम होगा वो डिपेंड करता है आर्क के रेसिस्टेंस, आर्क के लेंथ पे। अगर जो है सो घटेगा, अगर जो है सो आर्क का लेंथ जो है सो घटेगा तो रेसिस्टेंस भी जो है सो घटता है, और अगर जो है सो आर्क का रेसिस्टेंस इंक्रीज करेगा तो जो है सो आर्क का लेंथ इंक्रीज करेगा तो रेसिस्टेंस भी इंक्रीज करेगा, और रेसिस्टेंस अगर इंक्रीज करता है तो डायमीटर जो है सो घटता है। इस तरह से आर्क जो है सो फॉर्म नहीं कर पाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम आपको समझा रहे हैं। देखिए मान लीजिए ये मेटल पीस है, ठीक है, और ये इलेक्ट्रोड्स है, ये आपका इलेक्ट्रोड्स है, ठीक है, और आर्क आपका यहाँ पे फॉर्म कर रहा है, ये बिंदु बिंदु दे रहे हैं ना, यहाँ पे आपका आर्क फॉर्म कर रहा है, ठीक है। अगर, अगर ये इस आर्क का लेंथ, अगर इस आर्क का लेंथ घटेगा, ठीक है, आर्क का लेंथ अगर घटता है, आर्क का लेंथ कब घटेगा, जब जो सो इसको हम इलेक्ट्रोड्स को जब नीचे करेंगे तो आर्क का लेंथ क्या होगा, घटेगा, ठीक है। तो अगर आर्क का लेंथ घटेगा तो उसका रेसिस्टेंस जो फॉर्म करता है ना आर्क, वो आर्क का रेसिस्टेंस भी जो है सो घटता है, ठीक है, पॉइंट, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, अगर जो है सो यहाँ पे नहीं रख के ये मेटल्स यहाँ पे है और आपका जो है सो इलेक्ट्रोड्स यहाँ पे है, मतलब कि यहाँ पे जो है सो ज़्यादा हो गया आर्क, आर्क का लंबाई, ये लंबाई और इस लंबाई में आपको कुछ डिफरेंस दिख रहा है कि नहीं, इसका कम लंबाई है, इसका ज़्यादा लंबाई है, तो यहाँ पे ज़्यादा लंबाई है, जिसके कारण से क्या होगा, जब लंबाई ज़्यादा हो जाएगा तो रेसिस्टेंस जो भी इसका जो है सो ज़्यादा हो जाता है, और ज़्यादा रेसिस्टेंस होने के कारण से फिर जो है सो इसका डायमीटर जो है सो घटने लगता है, और डायमीटर घटने के बाद ये जो है सो विलुप्त होने लगता है, ख़त्म होने लगता है आर्क। अगर आप ज़्यादा ऊपर रखिएगा इलेक्ट्रोड्स को तो आर्क प्रोड्यूस करेगा नहीं, और आर्क प्रोड्यूस नहीं करेगा तो आपका welding होगा नहीं। यही जो है सो Effect of Arc Length है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, arc Blow, ठीक है, arc Blow समझिए। arc Blow क्या होता है, देखिए arc Blow मेनली जो है सो आर्क का जो है सो डिफ्लेक्शन होता है, आर्क का डिफ्लेक्शन होता है। मान लीजिए आपको यहाँ पे इस मेटल पीस के पास आपको welding करना है, कहाँ पे आपको, यहाँ पे इस जगह पे, ठीक है, इस जगह पे आपको welding करना है और आप इधर से इलेक्ट्रोड्स लाए हुए हैं, तो आपका यहाँ पे नहीं पड़ के आर्क थोड़ा सा किनारे में पड़ जाता है, इधर पड़ जाता है, चाहे इधर पड़ जाता है, ठीक है, पार्टिकुलर पॉइंट पे नहीं पड़ के थोड़ा सा अगल बगल में हो जाता है, वही जो है सो arc Blow कहलाता है।
और पार्टिकुलर जो सो ऐसा कब होता है, जब शुरू करते हैं तब और जब अंत करते हैं तब, बीच में पड़ता है तो पता नहीं चलता है, पड़ता है लेकिन कम पड़ता है। और यहाँ पे जो है सो बहुत ज़्यादा होता है किनारे में, तो arc Blow मैक्सिमम जो है सो किनारे साइड में ही जो है सो होता है। अब कारण क्या है इसका, कारण होने का कारण ये है कि ये जो है सो मैग्नेटिक फील्ड सेटअप कर जाता है। साइड में क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड सेटअप कर जाता है, इसके कारण से आर्क जो है सो इधर भी फ्लो होने लगता है। और यहाँ की, यहाँ पे आपका जो बताया हुआ है देखिए क्या बोला है, arc is an externally flexible conductor, it also produce magnetic field. वही बात है, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा और फ्लेक्सिबल कंडक्टर होता है, जिसके कारण से जो है सो आर्क जो है सो पार्टिकुलर पॉइंट पे ना पड़ के इधर उधर पड़ने लगता है, ठीक है, जिसके कारण से ये इधर उधर पड़ने लगता है और जो है सो मूव करता है पार्टिकुलर डायरेक्शन में, ठीक है। तो ये कहलाता है arc Blow. लेकिन arc Blow केवल जो है सो डीसी सप्लाई में ही होता है, एसी सप्लाई में नहीं होता। अब इसे हम लोग डीसी सप्लाई में होता है तो हम लोग कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, तो कंट्रोल हम लोग कर सकते हैं कि मान लीजिए ये मेटल्स है, यहाँ पे हमको welding करना है तो यहाँ पे कोई दूसरा मेटल्स रख देते हैं। यहाँ पे मान लो, मान लीजिए welding करना है तो एक दूसरा मेटल्स welding रख देते हैं। इस तरह से हम लोग यहाँ पे इसका जो भी आर्क होगा, इस arc Blow होगा वो इधर पड़ेगा कुछ, और डिस्ट्रॉय वगैरह कुछ है यहाँ पे किनारे नहीं होगा। दूसरा है कि हम लोग आर्क का लेंथ जो है सो इंक्रीज कर देंगे, ठीक है, तो उसमें भी जो है सो आर्क का ब्लो जो है सो मिनिमाइज होता है, ठीक है। तो इस तरह से आर्क का ब्लो हम लोग मेंटेन कर सकते हैं, और एसी में नहीं होता है, ठीक है, केवल डीसी में होता है। तो आज की क्लास हम यहीं समाप्त करते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। ओके, बाय बाय। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, नहीं तो डिसलाइक कर दीजिएगा।